हेलो सेवेंथ क्लास स्टूडेंट्स, एक वीडियो में एक सवाल। तो Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे मैं आप सबका स्वागत करता हूं। यहाँ पे ये क्वेश्चंस देखिएगा कि ये जो सवाल है ये एक अच्छी क्वालिटी का सवाल, मुझे ऐसा लगता है दो मार्क्स में या तीन मार्क्स में आपको आपके स्कूल में अगर ये चैप्टर आ रहा है fractions and decimals तो ये देखना चाहिए। तो सवाल क्या है, यहाँ पे दो करेक्टर्स का नाम दिया है और पार्ट की बात की गई है। तो कोई भी दो करेक्टर्स का नाम आपके सामने ले सकते हैं, कोई भी दो स्टूडेंट्स हो सकते हैं। यहाँ पे जो नाम लिए हैं वो है Raheem और Ajmal. तो Raheem और Ajmal picnic के लिए गए हैं और उनकी मदर ने उनको पानी की एक बॉटल दी है जिसके अंदर फाइव लीटर्स ऑफ वाटर है। अगेन मैं कहूंगा ncert बुक में भी इस प्रकार का सवाल है, आर एस अग्रवाल में भी है, आर डी शर्मा में भी है, और आप जोन सी भी बुक फॉलो करते हैं सब जगह आपको ये वाला सवाल देखने को मिलेगा। तो एक प्रॉपर तरीके से यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि एक पानी की जो बॉटल है उस बॉटल में फाइव लीटर्स ऑफ वाटर है और दोनों ब्रदर्स Raheem एंड Ajmal जब picnic के लिए गए तो उनकी मदर ने उनको ये पानी की बॉटल दी है। तो इस पानी की बॉटल में हम ये समझ पा रहे हैं क्वेश्चन से कि पांच लीटर पानी उनको दिया गया है ड्रिंक करने के लिए। तो Ajmal consume three by five part of water. Ajmal कितना कंज्यूम कर रहा है, देखिए क्वेश्चन को जब भी आप अटेम्प्ट करेंगे हमारा मकसद यहाँ पर ये है आपको क्वेश्चन कैसे अटेम्प्ट करना है वो बताना। दूसरी चीज एक एक स्टेप को प्रॉपर तरीके से फॉलो करना और कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, टीचर को हम ये क्वेश्चंस किस प्रकार से वहां पे रिप्रेजेंट करके आए कि हमें फुल मार्क्स यहाँ पे मिले। चलिए तो देखिएगा जो भी डाटा आपको गिवन है इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं इनको हम वर्ड प्रॉब्लम्स कहते हैं, और वर्ड प्रॉब्लम्स जब आपके सामने आती हैं तो उनको भी स्टेटमेंट फॉर्म में ही हमें सॉल्व करना है। तो चलिए यहाँ पे आपको जो पानी की बॉटल दी गई है तो उसकी कैपेसिटी दी है, ठीक है। तो a water bottle, a water bottle, a water bottle contains, contains five liters of water, five liters of water. Next, Ajmal consumed three by five part of water. Ajmal कितना कंज्यूम कर रहा है, तो Ajmal consumed, Ajmal consumed water is equals to three by five part, three by five part of किसका, तो three by part of water, जो पानी वो लेकर गया था उस पानी का उसने three by five part consume कर लिया। That means of का मतलब मैथमेटिक्स में होता है मल्टीप्लिकेशन। तो अगर मैं मैथमेटिकल स्टेटमेंट यहां लिखता हूं तो ये आ जाएगा थ्री बाय फाइव ऑफ, ऑफ का मतलब मल्टीप्लिकेशन, वाटर कितना था पानी, तो पानी जो था वो पांच लीटर था। तो आउट ऑफ Five litres three by five part is consumed. मैं कहूंगा कि यहां पे आपका आंसर आएगा three litres of water consume हुआ। किसने कंज्यूम किया? Ajmal ने। तो therefore Ajmal consumed, Ajmal consumed three litres out of the total five litre. ये हमें इस पहले स्टेटमेंट से समझ आ रहा है। Ajmal consume three by five part of the water, Raheem consume the remaining. और बचा हुआ जो पानी था वो किसने कंज्यूम किया है? तो वो उसके भाई Ajmal ने, वो उसके भाई किसने, Raheem ने कंज्यूम किया। तो यहां पर आपको जो सेकंड पार्ट दिया गया है उस पर आप देखिएगा, remaining, remaining, remaining water, remaining water is consumed, is consumed by Raheem, ऐसा इन्होंने बोला है। तो लेकर गए थे वो टोटल कितना, वो लेकर गए थे five litres. Out of that five litres three litre तो Ajmal ने ड्रिंक कर लिया। तो थ्री लीटर क्योंकि Ajmal ड्रिंक कर चुका है तो दैट मीन्स थ्री लीटर को हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें हमारा जवाब मिलेगा कि रिमेनिंग जो पोर्शन था वो था टू लीटर्स का। तो ये हमारा जवाब आएगा। ठीक है, क्या आया सेकंड स्टेटमेंट से हमें ये समझ आया कि रिमेनिंग वाटर जो Raheem ने कंज्यूम किया है वो टू लीटर्स है। चलिए आ जाते हैं अब क्वेश्चन के ए पार्ट पे। How much water did Ajmal drink? A part, therefore Ajmal drink, Ajmal drink three litres of water, three litre water, हम ऐसा बोलते हैं थ्री लीटर वाटर। कितना कंज्यूम किया है? तो Ajmal ने कंज्यूम किया है तीन litre. What fraction of the total quantity of water did Raheem drink? What fraction? और यहां पे देखो फ्रैक्शन में आपसे पूछा है कि टोटल क्वांटिटी का कौन सा फ्रैक्शन Raheem ने ड्रिंक किया। तो देखिए बी पार्ट के लिए हम क्या जवाब देंगे। बी पार्ट के लिए हमारा जवाब होगा कि अगर three by five part of water किसने कंज्यूम किया है, वो अगर Ajmal ने कंज्यूम किया है तो Raheem ने फ्रैक्शन में कितना कंज्यूम किया, हम कहेंगे let, let the total quantity, let the total quantity of water, of water that is five litres is equal to one, one part, one complete part. हम अगर ऐसा देखो फ्रैक्शन में बात हो रही है तो फ्रैक्शन के लिए हमने क्या किया, हमने जो वैल्यू दी थी उस फाइव लीटर को एक कंप्लीट पार्ट मान लिया, एक कंप्लीट होल पार्ट मान लिया वन। ठीक है, out of, out of one complete, out of one complete part three by five part is consumed is consumed by Ajmal, ये दिया था। तो हम कहेंगे one minus three by five जब आप करेंगे तो इसको सॉल्व करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं एक कंप्लीट में से अगर three by five part Ajmal consume कर गया तो Raheem ने कितना कंज्यूम किया होगा। तो इस केस में Raheem का जो फ्रैक्शन निकल के आएगा वो one minus three by five that is two by five निकल के आएगा। तो ये आपके बी पार्ट का आंसर आएगा, two by five part of water. तो यहां पर पार्ट्स में बात हो रही है। तो कुल मिला के हमें ये समझ आया कि एक पूरी जो पानी की बॉटल थी जो कि पांच लीटर की थी, उस पांच लीटर के अगर मैं पांच बराबर टुकड़े कर दूं तो out of that five parts three parts Ajmal ने ड्रिंक किए और टू पार्ट जो है वो Raheem ने ड्रिंक किए। क्लियर है? तो पूरी उम्मीद करता हूं ये एक इंपॉर्टेंट सवाल जो कि थ्री मार्क्स का मुझे लगता है डेफिनेटली आपको ये वैरायटी पूछनी चाहिए, क्योंकि सारी बुक्स में इस प्रकार के क्वेश्चन को fractions and decimals में कवर किया गया है। तो आप इस क्वेश्चन की अच्छे से तैयारी करके जाइएगा। इसी तरह के अच्छे सवाल पाने के लिए आप Magnet Brains को फॉलो करते रहिए इंस्टा, फेसबुक, टेलीग्राम के थ्रू। अगर आप यूट्यूब चैनल वॉच कर रहे हैं और आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब, सो that इस तरह के जो अच्छे सवाल हैं उनका नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। अगर आप ऐसे ही अच्छे सवाल, MCQ varieties, mock test papers, उनके सॉल्यूशंस हार्ड कॉपी या E-book के फॉर्म में पाना चाहते हैं तो जल्दी से नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, फॉर्म फिलअप कर दीजिए। Magnet Brains की टीम आपके कांटेक्ट में आके आपको ये सारी हार्ड कॉपीज, E-book आपको प्रोवाइड कर दी जाएंगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट एक अच्छे सवाल में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। Bye and take care.